नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज के इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे कि जीवन साथी की राशि हम कैसे जानें। कुंडली देख करके, पुरुष या स्त्री की कुंडली देख करके उसके होने वाले जीवन साथी की राशि कौन सी हो सकती है, इसका परिज्ञान किस प्रकार से करना चाहिए, यह ज्योतिष शास्त्र में वर्णित है। तो कौन सी ऐसी विधि है जिसके माध्यम से हम यह जान पाएँ पुरुष की जन्म कुंडली देख करके अथवा स्त्री की जन्म कुंडली देख करके हम यह समझ सकें कि इसके जो जीवन साथी हैं, जीवन साथी जो होने वाला है उसकी जन्म राशि या नाम राशि कैसी होगी, किस राशि के आधार पर होगी या किस ग्रह के आधार पर होगी, यह जन्म कुंडली द्वारा बहुत ही अच्छे से समझा जा सकता है। जब भी हम वर और वधू की कुंडलियों का मिलान करते हैं तो बहुत सारी जन्म पत्रिकाएँ वर और वधू के लिए एकत्रित करते हैं। उसमें मुश्किल हो जाता है कि किस से इसका विवाह बनने वाला है। गुण भी अच्छे बन रहे हैं लेकिन उसमें भी बहुत सारी कुंडलियाँ मिल जाती हैं, लेकिन इन सभी कुंडलियों में से किस व्यक्ति विशेष या किस जातक विशेष या जातिका विशेष से ही इसका विवाह होगा, इसका परिज्ञान करने का एक महत्वपूर्ण सूत्र आचार्यों ने बताया हुआ है। तो केवल जन्म कुंडली देख करके लगभग लगभग 90% तक सही रूप से यह परिज्ञान किया जा सकता है कि हमारा जो जीवन साथी होने वाला है उसकी जन्म राशि कौन सी होगी या नाम राशि कौन सी होगी या उसके कुंडली में कौन सी ऐसी ग्रह स्थितियां होंगी। यह एक व्यक्ति विशेष की या जातक या फिर जातिका की कुंडली को देख करके परिज्ञान किया जा सकता है। लव या रिलेशनशिप में भी जो कपल है या को जो दंपत्ति हैं जो लव या रिलेशनशिप में है, तो उनकी कुंडलियों के माध्यम से भी यह जाना जा सकता है कि अभी वर्तमान समय में जिसके साथ या लव या रिलेशनशिप में है उसके साथ होगा कि नहीं होगा, उसके साथ आगे बढ़ बढ़ा जाएगा कि नहीं बढ़ा जाएगा, आगे चल करके उसके साथ विवाह की संभावनाएं बनेंगी कि नहीं बनेंगी, आगे चल करके कहीं ब्रेकअप तो नहीं हो जाएगा। इन सारी चीज़ों का समावेश जो है और इन सारे प्रश्नों का उत्तर केवल ज्योतिष शास्त्र में जन्म कुंडली को देख करके किया जाता है। तो आइए आज हम बात करते हैं कि जातक की जन्म कुंडली देख करके या स्त्री जातक या फिर जातिका की कुंडली देख करके हम उसके जीवन साथी का परिज्ञान कैसे कर सकते हैं। तो इस विषय, विषय में बहुत ही सरल सूत्र आचार्यों ने बताया हुआ है। पुरुष की यदि जन्म कुंडली है अथवा स्त्री की जन्म कुंडली है तो विशेष रूप से सप्तम स्थान से उसके जीवन साथी का विचार किया जाता है। सप्तम स्थान जो भार्या का स्थान होता है, जीवन साथी का स्थान होता है, सप्तम स्थान से उसके जीवन साथी का विचार किया जाता है। तो पुरुष की कुंडली में सप्तम स्थान और स्त्री की कुंडली में सप्तम स्थान से उसके जीवन साथी की राशि का परिज्ञान करना चाहिए।
इसमें एक और महत्वपूर्ण बात आ जाती है, तो केवल जन्म राशि या जन्म लग्न को देख करके ही इसका परिज्ञान नहीं करना चाहिए, चंद्र कुंडली के माध्यम से भी इसका विशेष रूप से परिज्ञान करना चाहिए। अर्थात जन्म लग्न और चंद्र कुंडली, जन्म कुंडली जो लग्न से प्रारंभ होती है और चंद्र कुंडली जो चंद्रमा से प्रारंभ होती है, तो इन दोनों कुंडली से सप्तम स्थान में जो राशि होती है और उसका जो स्वामी होता है वह जिस राशि का प्रतिनिधित्व करता है, वह जिस राशि का स्वामी होता है, ठीक वही राशि उसके जीवन साथी की होगी, ऐसा परिज्ञान किया जाता है। कभी-कभी तो नवमांश कुंडली के द्वारा उसके जीवन साथी की नाम क्या होगा, उसकी नामाक्षर कौन सी होंगे, उसका भी परिज्ञान सूक्ष्म रूप से नवमांश कुंडली द्वारा किया जाता है। अभी तो फिलहाल जन्म कुंडली देख करके हम यह जीवन साथी के उसके नाम राशि या जन्म राशि का परिज्ञान करेंगे। नाम राशि का परिज्ञान थोड़ा इसमें कठिन होता है, लेकिन जन्म राशि तो निश्चित रूप से कुंडली देख करके परिज्ञात की जा सकती है कि अमुक जातक की कुंडली में अमुक राशि वाली जातिका से ही विवाह होना निर्धारित रहेगा। यह लगभग 90% तक यह सूत्र जो है, फार्मूला यह काम करता है। मैंने बहुत सारी कुंडलियों पर इसका प्रत्यक्ष परीक्षण भी किया है, इसलिए यह सूत्र आप सभी के समक्ष इसको प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो दोनों की कुंडलियों में सप्तम स्थान जन्म कुंडली से और चंद्र कुंडली से, मतलब लग्न कुंडली और चंद्र कुंडली से सप्तम स्थान में जो राशि होगी उसका जो स्वामी होगा वह जिस राशि विशेष का स्वामी होगा, जैसे मान लीजिए सूर्य है तो केवल वह सिंह राशि का स्वामी है, चंद्र है तो केवल वह कर्क राशि का स्वामी है, किंतु अन्य ग्रह जो है दो दो राशियों के स्वामी होते हैं। तो उन राशियों से संबंधित ही उसके जीवन साथी की राशि होगी। यह एक प्रत्यक्ष अनुभूत सूत्र है। आइए उदाहरण के माध्यम से इसको हम समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे हम परिज्ञान करेंगे। यहाँ पर दो जन्म कुंडलियाँ ली गई हैं, यह पुरुष की जन्म कुंडली है और यह स्त्री की जन्म कुंडली है। पुरुष की जन्म कुंडली में लग्न है मिथुन और राशि भी मिथुन ही है, तो दोनों कुंडली एक ही हो गई, लग्न कुंडली भी और चंद्र कुंडली भी। यह चंद्र कहीं अन्य स्थानों पर होता तो उसकी चंद्र कुंडली अलग बनती, किंतु इस जातक की कुंडली में चंद्रमा और लग्न दोनों एक है, अर्थात मिथुन राशि भी है और मिथुन लग्न भी है। तो इससे सप्तम स्थान हमारा होता है, ये पत्नी का स्थान होता है, सप्तम भाव जिसे हम कहते हैं, और उसमें है हमारा धनु राशि और केतु बैठा हुआ। कभी-कभी कुंडली मिलाते समय जीवन साथी में वो ग्रह सेम टू सेम वैसे ही विद्यमान होते हैं उसकी जन्म राशि के साथ या लग्न के साथ, जो जातक के सप्तम स्थान की स्थितियां होती हैं ठीक वैसे ही। आप इसका स्वयं अनुभव करेंगे तो आपको प्राप्त होगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो नौ नौ अर्थात धनु राशि और धनु राशि का स्वामी होता है बृहस्पति। तो इससे तो यह सिद्ध हो गया कि इस जातक की जो भी स्त्री होगी या जो भी पार्टनर होगा या जो भी जीवन साथी होगा उसकी जन्म राशि, नाम राशि का यहाँ पर बोध नहीं करेंगे क्योंकि नाम राशि कुछ भी रखा जा सकता है और दो तीन नाम होते हैं। उसकी जो जन्म राशि होगी वह बृहस्पति से संबंधित होगी अथवा उसका जो जन्म लग्न होगा वह बृहस्पति से संबंधित होगा। इसमें दोनों विकल्प होते हैं, राशि भी वो हो सकती है और लग्न भी वो हो सकता है, लेकिन दोनों में कोई तो जरूर होगा। तो यहाँ पर बृहस्पति का राशि या बृहस्पति का लग्न स्त्री की कुंडली में अवश्य रूप से होना चाहिए। वस्तुतः यहाँ जो सप्तम भाव में जो राशि होती है वही उसके जीवन साथी की राशि लगभग होती है। कदाचित राशि नहीं मिल पाता है तो वह जन्म तो, जन्म लग्न तो अवश्य ही होगा, ऐसा समझना चाहिए। इसका स्वामी बनता है, इसके सप्तम स्थान का स्वामी बनता है बृहस्पति। तो इसका मतलब जो स्त्री की कुंडली होगी उसमें बृहस्पति अर्थात बृहस्पति की जो राशि है धनु या मीन, वह स्त्री की जन्म राशि या जन्म लग्न होना चाहिए। तो हम यहाँ देखते हैं, यहाँ पर स्त्री का जन्म लग्न वृषभ है और इसकी राशि देख लेते हैं तो राशि है धनु राशि। जैसा कि हमने बताया यहाँ पर बृहस्पति है इस राशि सप्तम स्थान का स्वामी, तो जातक तो जो स्त्री है उसकी भी राशि धनु या मीन होगी, निश्चित रूप से होगी। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो उस स्त्री की कुंडली में धनु राशि ही है और आप देखें केतु भी बैठा हुआ है। यह ऐसा नहीं कि मैंने जोड़ दिया है, मैंने बहुत परीक्षण किया उसके पश्चात यह बात आपको बता रहा हूँ। आप स्वयं अपनी कुंडली पर भी इसका परीक्षण कर सकते हैं। यदि नहीं मिल रहा है तो निश्चित रूप से आपका जो जीवन साथी है उसके साथ वैवाहिक संबंध अच्छे नहीं रहेंगे। यदि दोनों के मिल रहे हैं तो वैवाहिक संबंध बहुत ही अच्छे रहेंगे। तो यहाँ पर केतु बैठा हुआ है तो निश्चित रूप से स्त्री की जन्म कुंडली में भी धनु राशि है और वहाँ पर केतु बैठा हुआ है। वृषभ लग्न है, जैसे यहाँ पर हम कल्पना कर लेते हैं कि मान लीजिए इसकी जातक की मिथुन लग्न है, जातक का मिथुन लग्न है और मिथुन राशि है। मान लेते हैं हम मिथुन लग्न है और उसकी राशि हम मान लेते हैं कर्क। यहाँ पर चंद्र को हम बैठा देते हैं तो मान लेते हैं यहाँ पर कर्क राशि उसकी है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सप्तम स्थान में शनि की राशि हुई। तो इसका मतलब जो स्त्री होगी इसकी अथवा जिसके साथ विवाह होगा उसकी जन्म राशि या जन्म लग्न दोनों शनि से संबंधित होंगे, मकर या कुंभ हो सकता है। यहाँ पर एक ही है इसलिए ऐसी स्थितियाँ बन रही हैं, नहीं तो कदाचित परीक्षण में यह पाया गया है कि जो सप्तम स्थान में जन्म राशि है और लग्न से जो सप्तम स्थान में है वो लग्न और जन्म राशि दोनों मिल जाते हैं। तो यह बहुत ही प्रत्यक्ष अनुभूत सूत्र है। आप भी इस राशि का एक दूसरे से प्रयोग करके देखिएगा और आपके जो अनुभव हैं उनको ज़रूर बताइए। ये तो हुई पुरुष की जन्म कुंडली की बात। अब स्त्री की जन्म कुंडली से भी आप देख लें, स्त्री की जन्म कुंडली में वृषभ लग्न है और राशि है धनु। तो वृषभ लग्न से सप्तम स्थान में है मंगल की राशि वृश्चिक, तो इसके जो इसका जो जीवन साथी है उसकी राशि वृश्चिक होनी चाहिए या मेष होना चाहिए। और धनु राशि से हम देखें, क्योंकि जन्म राशि अत्यधिक प्रभावित करती है, तो जन्म राशि से सप्तम स्थान, चंद्र कुंडली से सप्तम स्थान में आता है मिथुन राशि और मिथुन राशि के साथ राहु बैठा हुआ है। तो आप देखें पुरुष की कुंडली में भी मिथुन राशि ही है, मतलब लग्न मिथुन लग्न है और राहु बैठा हुआ है, राशि भी वही है, मिथुन राशि भी है, मिथुन लग्न भी है और राहु बैठा हुआ है। तो आप देख सकते हैं दोनों की जन्म कुंडलियों से सप्तम स्थान की स्थिति एक दूसरे से बिल्कुल समानांतर ही है। पुरुष की जन्म कुंडली में जो सप्तम स्थान है वही राशि सप्तम स्थान को प्रदर्शित कर रही है और स्त्री की कुंडली में सप्तम स्थान में जो राशि है वही राशि या लग्न जातक को प्रभावित कर रहा है। तो इस प्रकार से आप भी अपने जन्म कुंडली का अध्ययन कीजिए या अपने अनुभवों को हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप उसे शेयर कीजिए। यदि आप भी जन्म कुंडली का परामर्श लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर आप ज़रूर call कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। नमस्कार।